नमस्कार मैं पूजा वश्रिष्ट आप सभी का बोल्ट स्काई में स्वागत करती हूँ कई बार खाना खाने के बाद कुछ लोगों को पेट दर्द होनी लगता है इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं जल्दी जल्दी खाना बोजन कुछ चबाकर नहीं खाना अब ते अधिक खा लेना कुछ फूट कॉम्बिनेशन आदि अधिक भूख लगने के कारण भी पेट में दर्द तकलीफ महसूस होती है जो खाते ही दूर हो जाता है कभी कभी पेट में समस्या दर्द हो तो उसे नौर्मल माना जा सकता है लेकिन अगर ऐसा बार बार हो तो ये कोई मेडिकल कंडिशन हो सकती है इसे डॉक्टर से दिखाना ही ठीक है तो आई इस वीडियो में जानते हैं कि खाना खाने के बाद पेट में दर्द क्यों होता है कुछ लोगों को भूख लगती नहीं कि वो खाना देखते ही तूट पड़ते हैं और इतना ज्यारा खा लेते हैं कि पेट फूल जाता है खाना खाते ही पानी भी पी लेने की आदत से पेट में दर्द शुरू हो सकता है इसलिए जब आप बहुत अधिक खा लेते हैं तब भी पेट में दर्द होता है फूट पॉइजनिंग के कारण भी पेट में दर्द हो सकता है फूट पॉइजनिंग होने पर आपको उल्टी डाइरिया और जमेका में शरीर कताप मान अधिक होना ये लक्षण खाने के कुछ घंटों बात नजर आ सकते हैं एसिडिक फूड खाने से पेट में दर्द होना अमलिये खादपदात के सेवन से पेट में जलन हो सकती है एसिडिक फूट में फॉलो का रस प्रॉसेजड पनीर टमाटा राधी शामिल होते हैं फॉलो के रस को बोजन करते समय ना पिए वरना पेट दर्द हो सकता है कई बार पाचन तंदर में हवा के फसने से बेचैनी पेट में खिचाफ अस अहचता या फिर तेज दर्द हो सकता है खाने के बाद अपच से पेट में दर्द खाना ये पीने के बाद किसी भी व्यक्ति को अपच की समस्या हो सकती है इससे पेट दर्द ब्लोटिंग और बीमार होना स्ट्रेस जैसी शारेरिक समस्या होने पर भी आपको बोजन करने के बाद पेट में दर्द और असहज महसूस हो सकता है